नमस्कार, yogjourney में मैं madhuchoudhary आपका स्वागत करती हूँ। Neem, it is a tree to solve global problems. इसे WONDER HERB भी कहा गया है। नीम में क्या-क्या औषधीय गुण होते हैं, इसको किस-किस रोग में प्रयोग किया जा सकता है, ये हम ऑलरेडी वीडियो में देख चुके हैं। आज हम उसी वीडियो का सीक्वल बना रहे हैं क्योंकि उसमें आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे कि मुझे ये रोग है, मैं खा सकता हूँ या नहीं नीम, या दवाइयाँ चल रही हैं तो नीम खा सकता हूँ या नहीं, या फिर कितने दिनों तक नीम का प्रयोग करना है। तो आज इन्हीं सभी प्रश्नों का उत्तर हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहली चीज़, अगर आपको कोई भी रोग है, ऑलरेडी दवाइयाँ चल रही हैं, तो बिना डॉक्टर से पूछे कोई भी चीज़ दवा के रूप में खानी पीनी नहीं है, कोई भी रोग हो। दूसरा, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, गर्भवती महिलाएं, वो भी इसका सेवन ना करें, या जो माताएं बच्चों को दूध पिला रही हैं, जिनके छोटे बच्चे हैं, उन्हें भी नीम का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपके दूध के साथ बच्चे के बॉडी में जाएगा और छोटे बच्चों के लिए ये ठीक नहीं है। बच्चों को नीम नहीं देना है। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, कंसीव करने का सोच रहे हैं, तब भी आपको नीम का सेवन नहीं करना है। पुरुष और स्त्री दोनों को ही, दोनों पार्टनर्स को नीम का सेवन नहीं करना है। इसके अलावा auto-immune disease में किसी भी तरह की दवाइयाँ चल रही हैं, आपकी कोई सर्जरी होने वाली है या सर्जरी हो चुकी है, उसके तुरंत बाद आपको नीम का सेवन नहीं करना है। अब दूसरी चीज़ कि कितने दिनों तक नीम का सेवन करना चाहिए। अलग-अलग आचार्य से अगर आप बात करेंगे तो वो अलग-अलग इसकी राय देंगे, लेकिन एक मत सबका है कि लंबे समय तक नीम का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ये आपके शरीर में खुश्की लाता है, ड्राइनेस लाता है। तो जिनके शरीर में वैसे ही अगर ड्राइनेस है तो उन्हें तो नीम का सेवन करना ही नहीं है। और बाकी सभी लोग कितने दिन सेवन करें, देखिए सबका शरीर अलग-अलग है, तो एक कॉमन पीरियड नहीं बताया जा सकता कि इतने दिन, आ, इसका सेवन करना आपके लिए ठीक रहेगा। तो हम सेफर साइड चलते हैं कि एक महीने में आप 4-5 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन नीम का सेवन कर लें, फिर ब्रेक ले लें, अगले महीने फिर से शुरू कर सकते हैं। अब यह आपकी चॉइस है, अपने शरीर को ज़रूर सुनना है। अगर कोई भी चीज़ प्रयोग करने से आपको अनईजीनेस लगती है, किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट दिखता है, तो आप उसे तुरंत बंद कर दें। एक इंपॉर्टेंट चीज़, वैसे तो मैं कभी कहती नहीं हूँ, लेकिन क्योंकि ऐसा हो रहा है कि जो वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है उनके लिए आपकी रिक्वेस्ट आ रही है कि ये वीडियो अपलोड करें, तो इसका अर्थ ये है कि आप मेरे वीडियोस देखते तो हैं, लेकिन आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया हुआ है, नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं किया हुआ है। अगर ऐसा है तो आप अभी subscribe पर क्लिक करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो या मैं लाइव आऊँ तो उस वक्त आपको नोटिफिकेशन मिल सके। बस इसी के साथ वीडियो को कंक्लूड करते हैं। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।